India versus England second test का पहला दिन Team India के नाम क्या बोझ बन गए हैं भारतीय कप्तान। पूरे cricket जगत में Rohit Sharma को हिटमैन के नाम से जाना जाता है, लेकिन टेस्ट में हिटमैन हिट नहीं बल्कि लगातार बार-बार फ्लॉप हो रहे हैं। दरअसल आज से भारत और इंग्लैंड के बीच विशाखापट्टनम में दूसरा टेस्ट मैच शुरू हो चुका है। दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन की समाप्ति पर भारत का स्कोर 336 पर 6 रहा। इस 336 के स्कोर में Rohit Sharma का योगदान ना के बराबर था। जी हां, मैच की पहली पारी में Rohit Sharma का बल्ला एक बार फिर से हल्ला नहीं मचा पाया। Rohit Sharma सस्ते में चलते बने। सबसे बड़ी बात क्या है क्या आपको पता है? सबसे बड़ी बात यह है कि Rohit Sharma को, Team India के कप्तान Rohit Sharma को आउट किया है इंग्लैंड के लिए डेब्यू करने वाले शोएब बशीर ने। जी हां, शोएब बशीर की लेग स्पिन पर Rohit Sharma ने अपना कैच थमा दिया और मात्र 14 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। तो दूसरे टेस्ट मैच की पहली पारी में Rohit Sharma ने 14 रन बनाने के लिए 41 गेंदों का सामना किया। इस दौरान उनके बल्ले से ना ही एक भी चौका निकला और ना ही एक भी छक्का। दरअसल Rohit Sharma की इस पारी को देखकर अब हर कोई ये कह रहा है कि Rohit Sharma अब भारतीय टीम पर बोझ बन गए हैं। आपको बता दें, Rohit Sharma पिछली कई पारियों से बल्ले से कमाल नहीं दिखा पाए हैं, यानी कि फ्लॉप रहे हैं। Rohit Sharma की अगर पिछली 10 पारियों पर हम नजर डालें तो Rohit Sharma ने वेस्टइंडीज के खिलाफ 103 रनों की शतकीय पारी खेली। इसके बाद 80 रनों की शानदार पारी वेस्टइंडीज के खिलाफ ही आई। तीसरी पारी वेस्टइंडीज के खिलाफ ही सत्तावन रनों की थी। इसके बाद साउथ अफ्रीका के खिलाफ Rohit Sharma सिर्फ 5 रन बना पाए। उसके बाद शून्य पर ही आउट हो गए और फिर उनतालीस रन बनाकर साउथ अफ्रीका के खिलाफ वो फिर से आउट हुए और फिर इसके बाद साउथ अफ्रीका के खिलाफ Rohit Sharma ने नाबाद 16 रन बनाए। फिर बारी आई इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड के खिलाफ Rohit Sharma 24 रन पर आउट हुए, उसके बाद उनतालीस रन पर आउट हुए और आज के मैच में सिर्फ 14 रन पर ही Rohit Sharma आउट हो गए। अब अगर एक ओपनर टीम के लिए 10, 20, 30 रन बना रहा है तो टीम कैसे एक बड़ा स्कोर बना पाएगी? बस इसीलिए काफी सारे लोग का कहना है कि अब Rohit Sharma टेस्ट टीम में इंडिया के लिए बोझ बन गए हैं। अब पहली पारी में तो Rohit Sharma 14 रनों पर आउट हो गए। अब देखना दिलचस्प होगा कि हिटमैन दूसरी पारी में कितना रन बनाते हैं। वैसे Rohit Sharma जैसे दिग्गज, Rohit Sharma जैसे महारथी खिलाड़ी के बारे में आप कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि वो कब अपने बल्ले से हल्ला मचाएंगे और आपको चुप करवाएंगे ये आपको भी पता नहीं लगेगा। वैसे आपको क्या लगता है, क्या Rohit Sharma दूसरी पारी में अपने बल्ले से कमाल दिखा पाएंगे और आपके हिसाब से कितना रन बनाएंगे Rohit Sharma दूसरी पारी में? कमेंट में हमें जरूर बताएं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें CRIC Informer.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।